Hello friends and welcome to my channel. आज मैं आपको baccho ke liye lollipop की रेसिपी सिखाने जा रही हूँ, जिसे हम सिर्फ दो सामग्री के साथ बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये सामग्री बिल्कुल घर में अवेलेबल होती है, आपको बाहर से ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए लॉलीपॉप बनाने के लिए सबसे पहले हम सारी सामग्री इकट्ठी कर लेंगे। सामग्री इकट्ठी करने के बाद हम एक पैन लेंगे या फिर एक सॉस पैन लेंगे। मैंने यहाँ सॉस पैन का इस्तेमाल किया है और उसके अंदर एक कप चीनी डाल देंगे। एक कप चीनी डालने के बाद एक चौथाई कप उसके अंदर पानी डाल देंगे। जिस भी कटोरी के माप से आप चीनी ले, उसका एक चौथाई कप आपको पानी डाल देना है। अभी मैंने गैस नहीं जलाई थी। अब चीनी और पानी डालने के बाद मैं गैस को जलाऊंगी। गैस जलाने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। मैंने देखिए अच्छी तरह से मिला लिया है। इसके बाद आप इसके अंदर शहद डालिए। शहद भी मैंने एक चौथाई कप ही लिया है। शहद डालने के बाद दोबारा एक बार अच्छी तरह से मिला लीजिए। आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है और चीनी के अभी क्रिस्टल्स हमारे बच रखे हैं। अब इसकी आंच आप मध्यम कीजिए और इसे दो मिनट तक लगातार चलाते हुए उबाल आने तक पका लीजिए। ये देखिए, आप देख सकते हैं उबाल आ चुका है इसके अंदर। अब इसे हम चलाएंगे और देखिए धीरे धीरे हमारे चीनी के जो दाने हैं वो पिघलने शुरू हो गए हैं। दो मिनट के अंदर ही हमारे चीनी के दाने पूरी तरह से पिघल जाएंगे। जैसे ही आपके चीनी के दाने पूरी तरह से पिघल जाए और अच्छे से उबाल आ जाए इस घोल के अंदर, आप इसकी आंच धीमी कर दीजिए। आंच धीमी करने के बाद एक से दो मिनट और लगातार चलाते हुए पकाइए। इसे हमें नीचे चिपकने नहीं देना है, इसलिए हर बीस या तीस सेकंड के बाद चलाते रहिएगा। अगर ये चिपक गया तो आपकी लॉलीपॉप बिल्कुल ख़राब टेस्ट हो जाएगा और कड़वी लगेंगी। अब दो मिनट और हो चुके हैं, लगातार हमें चार मिनट हो चुके हैं मतलब पकाते हुए। अब इसके अंदर थोड़ा सा रंग डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो इसे बिना रंग के भी बना सकते हैं। मैंने दो चुटकी के करीब रंग डाल दिया है। इसे मिलाइए और लगातार पकाते रहिए। आप देख सकते हैं इसके अंदर कितने बुलबुले हैं और किस तरह से ये उबल रहा है। इसकी आंच एकदम धीमी ही रखिएगा, अगर आप तेज़ कर देंगे तो आपकी चाशनी जल सकती है और उस लॉलीपॉप के अंदर कड़वापन आ सकता है। अब इसे पकाते हुए मुझे पाँच मिनट और हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये और गाढ़ा हो चुका है। अब इसको हम चेक करेंगे। कैसे चेक करना है कि कंसिस्टेंसी सही है या नहीं, एक कटोरी में पानी लीजिए और इसके अंदर थोड़ा सा सिरप डालिए। आँच को धीमी ही रखिएगा, तेज़ ना कीजिएगा। और डालते ही एक सेकंड ठंडा होने दीजिए और फिर हाथ में लीजिए। ये देखिए, ये अभी भी हल्का सा खिंचावपन है, एकदम कड़क होना चाहिए। हाथ में लेते ही ये जम जाना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। और अगर आप इसको तोड़ें तो टूटना नहीं चाहिए ये हाथ से, इतना हमें कड़कपन चाहिए। हमें इसे अभी दो या तीन मिनट और पकाना है, तो दोबारा हम इसे पकाना शुरू करेंगे। लगातार चलाते रहिए।
तीन मिनट हो चुके हैं पकाते हुए मुझे। अब हम चेक करेंगे और देखिए ये डालने के बाद अब हमारी बॉल बनकर आ रही है, एकदम कड़क बॉल और एकदम सख्त, ज़रा सी भी टूट नहीं रही है हाथ से दबाने पे, मतलब हमारा घोल बिल्कुल तैयार है। इसकी आँच हम बंद करेंगे और इसे गैस से उतार कर नीचे रख लेंगे। गैस से उतारने के बाद इसे इसी तरह से छोड़िएगा मत, लगातार चलाते रहिएगा। दो से तीन मिनट इसे थोड़ा सा ठंडा करना है। आपकी जो चाशनी का घोल है बनने में ज़्यादा टाइम भी ले सकता है। मेरा यहाँ कुल 11-12 मिनट लिए हैं, आपके 15 मिनट भी ले सकता है या फिर आपके कम टाइम भी ले सकता है। वो चीनी के ऊपर डिपेंड करता है आपकी चीनी के दाने कितने मोटे हैं कितने पतले हैं। ये कभी-कभी क्वालिटी पे भी हो जाता है, कोई चीनी जल्दी पिघल जाती है, कोई टाइम लेती है। अब हमारा घोल थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। एक बटर पेपर लीजिए या फिर पार्चमेंट पेपर लीजिए। यहाँ पर मैंने पार्चमेंट पेपर लिया है और उसे अच्छी तरह से फैला लीजिए और उसके अंदर चम्मच की सहायता से छोटे-छोटे से lollipop बनाना शुरू कीजिए। ये देखिए मेरा साइज़ परफेक्ट नहीं आ रहा है, टेढ़े मेढ़े आ रहे हैं। अगर आपके पास मोल्ड्स हैं तो उसके अंदर बनाइए, उससे साइज़ एकदम परफेक्ट आएगा। अगर ये घोल फैलाते हुए आपको टाइम लग रहा है और आपका सिरप जमने लग गया है तो आप इसे दोबारा गैस पे रख के 10 से 15 सेकंड गर्म कर सकते हैं और ये वापस उसी तरह से पिघला हुआ हो जाएगा। वैसे आप कोशिश कीजिएगा इसे जल्दी जल्दी बना सके ताकि सिरप हमारा जमे ना। लॉलीपॉप्स हमने फैला ली हैं। अब इसके ऊपर जल्दी से हम लॉलीपॉप की स्टिक या टूथपिक लगाएंगे। यहाँ मैंने टूथपिक का इस्तेमाल किया है और इसे लॉलीपॉप के अंदर दबा देंगे। जैसे मैं दबा रही हूँ उसी तरह से आप भी दबाइएगा। और ये देखिए दबा दी है। अब इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए साइड में। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं ये अपने आप ही निकलने लगी है। एकदम अच्छी तरह से ठंडी होने के बाद ही निकालिएगा, नहीं तो आप गीली गीली निकालने लगेंगे तो ये बीच से टूट जाएंगी। बहुत ही टेस्टी और केमिकल फ्री हमारी लॉलीपॉप्स घर में ही बनकर तैयार है, वो भी सिर्फ कुछ मिनटों के अंदर ही। आप इसे एक महीने तक इजीली स्टोर कर सकते हैं और अगर आप इससे ज़्यादा स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे फ्रिज में 3 से 4 महीने इजीली स्टोर कर सकते हैं। मेरे एक कप चीनी में 25 से 30 लॉलीपॉप्स बनकर आई हैं। आप इस लॉकडाउन में इसे बच्चों के लिए बनाकर तैयार कर सकते हैं। कम सामग्री के साथ बन जाती है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। I hope आपको मेरी लॉलीपॉप की रेसिपी पसंद आई हो। अब हमारी लॉलीपॉप सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है।